नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ कविता पांडे बारबंगी पुलिस ने हाइवे पर ट्रॉकों के टायर और बैटरी लुटने वाले अंतराज्ये गैंग का भंडा फोर्ड किया है पुलिस ने गैंग के सरगना समेत दो सदस्यों को गरफतार किया है इना बदमासों ने जनपद आयोध्या में दो घटनाओं को अंजाम दिया था जिसके बाद से पुलिस इनकी तलाश कर रही थे ये श्वातिर हाईवे किनारे सो रहे चालक और क्लीनर को निश्वाना बना कर उन्हें कंटेनर में ही बंधक बना देते थे इसके बाद नगदी बैटरी और कंटेनर के टायर लूट लिया करते थे बारबंकी की रामसनेही घाट पुलिस टीम ने इन सब ही लूटेरे को पकड़ा है एड़ी जी लखनाउ जोन एसन साबत पुलिस टीम को इसा सफलता के लिए 50,000 रुपे का नगद इनाम भी दिया गया रामसनेही घाट पुलिस ने गैंके सरगना फिरोज और उसके साथी मुन्ना को मुरार गाउं से गिरफतार किया ये दोनों मुरादाबाद की निवासी है पुलिस ने इनके पास से लूट का सारा सामान भी बरामत किया पुलिस के मुताबिक गुजरात से चुहारा लेकर गोरखपूर में डिलीवरी कर लोट रहे फिरोजाबाद के सिकोहाबाद तहसिल के रानी मौग गाव निवासी ट्रक चालक सुखचंदन और खरासी रवी यादव गोरखपूर जिले में इस्थित गल्ला मंडी से उतारा था इसके बाद गुजरात के लिए जा रहे थे तभी नींद आने पर दोनों लखनव आयोध्या राजमार्क पर इस्थित एक पेट्रोल पंप के पास कंटेनर को किनारे खड़ा कर सो गये चालक सुखचंदन ने बताये कि सोते समय चार बदमाश कंटेनर में घुसे और तम लेकर चालक और खलासी के पास से करीब 7000 रुपए लूट लिये जिसके बाद किसी तरह इन लोगों ने रस्ती खोल कर इसकी सूचना पुलिस को दी जिसके बाद से पुलिस इनकी तलाश कर रही थी पुलिस ने अभी तक इन लोगों के द्वारा लगभग 46 घटनाओं के हो इसी आधार पर बारा बंकी के एस्पी डॉक्टर अरविंद चतुरवेदी बाकी जीलो के एस्पी से भी संपर्क करके इनके बाकी केस खंगालने में जुटे हुए हैं बिरो रिपोर्ट नियूस 29 इंडिया सेप्टेंबर रातिकाल में ठाना रामसने घाट पर ये पता लगा कि एक ट्रक जो सामान लेकर गुट्स लेकर वो गुजराट से वहां गोरकुर तक गया था और वाकसी में रास्ते में उस ड्राइवर को हाथ पर बांद कर वहीं पर छोड़ दिया गया था और ड्राइवर यहां लोकल इस प्रकार गैंग नहीं था जो इस प्रकार घटना क्यों कारिब करती हूं तो उसके साथ-साथ हमें यह भी पता लगा कि जन्पद अयोध्या में भी इस प्रकार इक अधना हो रखा है और दोनों को एक कड़ी में जोड़कर हम लोगों ने इन्वेस्टिकीश सब्सक्राइशन हुआ वह वास्तविक काविले तारीफ है कि उनको यह पता लग गया कि किस गैंग का इसमें हाथ में और फाइनली मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि काफी दूर से मुरादाबाद से यह गैंग यहां पर आया था और गैंग के दो मेंबर जो आप अभी हैं फिरोज पूत्र दिलशाद मुन्ना उर्फ मुशरफ यह दोनों एरेस्ट हुए और यह इनके पास से इनके पास भी एक बड़ा ट्रॉलर होता है जो जिस ट्रॉलर में यह स्वयम बाकी डायर को अपना रख लेते हैं बैटरीज को रख लेते हैं ऐसा गई घटना एक र आउट रास्त में नहीं हो पाता है और यह घटा काफी दूर दूर करते हैं ताकि किसी का कोई सम्मावना ही बना बना रहे है कि किस प्रकार यह घटना को पता लगाए लेकिन मैं बदाए देना चाहूंगा पुलिस अदिक्षिक बारापत कि उनके पुरी टीम को कि जिन्हो लेकिन उसके साथ सब्सक्राइब नहीं खुद कुबुला है लगवग चालीस सभी अधिक घटना भारत वर्सके बिविन स्थान पर करने गए जिसको प्रयास किया जा रहे हुँ सबीकों करने लिए क्या फाइर लिखा गया था नहीं लिखा गया था कहां पर इक नहीं पर होगा और अधिया घटना के अभी अनावरण का लीड बिला है और उसी पर भी कारी हो रहा है और पुरा विश्वास सब्सक्राइब करें पहले भी यह कमी पकड़े गए हैं इनके गैंग से कुछ लोग जरूर पकड़े गए हैं और अभी यह लूटे गए तेरा पहिया बर सब्सक्राइब करें और अच्छा कार्ण के लिए यह अच्छा कारी है तो यह पुलिस टीम को जो है हमारे द्वारा प्रसक्रित किया रहा है तो आप देखते रहें न्यूस 29 इंडिया एक देश सारे प्रदेश झाल झाल झाल